प्रदेश के हर छोटे बड़े मुद्दों को देंगे प्राथमिक्ता, गरीब, पीडिक, वंचित, शोशितों की उठाएंगे आवास, गाउं हो या शहर, हर खबर पर होगी हमारी नज़र, आप देख रहे हैं, न्यूस राजिस्थान 24, हमीशा आपके हित में नगर के कासोद बाड के वर्षों बाद कई विद्याले भवन निर्मान कारे शुरू हुआ है, लेकिन मानो तो उसमें भी निर्मान सामगरी वे नियमों को विभाग ये अधिकारों वे ठेकदार भूल चुके हैं, श्राब्द जानकारी के अनुसार कासोद गाउं में महात्म गांधी राज विद्याले निर्मान का कारे समगर शिक्षा वे भाग चित ओडगर द्वारा शुरू हो चुका है, लेकिन ना तो स्थाने पार्षद की खबर है नहीं विद्याले विकास समीती के अधिक्ष का पता चल पा रहा है, शुक्रवार को निर्मान कारे की जानकार प्रजापत से संपर्क किया तो विद्याले की कॉलम में फुटिंग में सीसी भराई कारे चल रहा था तो कनेश्ट अभ्यंता ने जवाब दिया कि मुझे ठेकेदार से नहीं पता चला है सिती पर ग्रामीणों वे पार्षदों ने पाया कि फुटिंग की मात्रा चारेंच गिट्टी भरी हुई थी वहीं इस मामले संस्था प्रधान ने फोर पर जानकारी लेना चाही तो संस्था पक प्रधान ने पला जाड़ लिया और जवाब दिया कि देख रहे कि चितौरगर के अधिकारी का काम नहीं है वहीं संपी अध्यक्ष पूछा कि आपने मुझे एक कार शुरू होने से पहले सुचना क्यों नहीं दी तो जवाब में पाया कि क्या आपने कुछ काम किया है मौके पर उपस्तित पारशद संपी अध्यक्ष वैग ग्रामीन जन ने जानकारी देते हुए बताया कि इस भवन निर्मान कारे में शुरू होते ही इतनी अनियमता है तो आगे का कार कि कितनी गुण्वत्ता पूर्ण हो अभी अंदाजा लगाया जा सकता है निर्मान कारे में यह है अनियमता आई सामने कासोद में वार्ड परिशद एवं विद्याले समीती के अध्यक्ष द्वारा निरिक्षण के दौरान भवन निर्मान में जो अनियमता सामने आई है बहे मौके पर सीसी सामगरी के क्यूब भरे हुए नजर आये हैं पजरी के स्थान पर कथित रूप से एमसेंड के नाम पर क्रेशर डस्ट काम ले ली जा रही है एमसेंड तथा मिट्टी की जाच रिपोर्ट भी निर्मान कारे करने वालों के पास नहीं थी जबकि यहां पर मिट्टी की जाच रिपोर्ट करना आनिवार्य थे क्योंकि गाव काफी वर्षों से पहले बुच खनाल की मार्च झेल रहा था जिसके पूरा गाव दफन हो गया था इसके प्रमान आज भी वहाँ पर गहरी खुदाई करने के लिए मिलते हैं मिट्टी की जाज कनेश्ट अभी जनता ने कहा है कि खुदाई में रोग स्टोन आ गया था इस भवन में कुछ नहीं बिगड़ेगा यदि कुछ आनी होगी तो मैं हूँ